गुड मॉर्निंग स्टूडेंट नेक्स्ट हम थ्योरम कर रहे हैं। ये हमें थ्योरम अपोजिट होमोमोर्फिज्म के लिए ये थ्योरम इंपॉर्टेंट है। तो अपोजिट होमोमोर्फिज्म करेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये थ्योरम कर रहे हैं। इस थ्योरम में क्या कह रहे हैं कि let R be a ring with unity की आर आपके पास एक रिंग है और उसके विद यूनिटी के साथ है। Let homomorphism of R R denote the ring of endomorphism of R ठीक है? Regarded as a right R module आपके पास जो है ये क्या है? राइट आर मॉडल है, ठीक है? Then are आपके किसके आइसोमॉर्फिक हो जाएगा? Homomorphism of R R as a rings आपको ये आइसोमॉर्फिक करना है कि आर आपके किसके आइसोमॉर्फिक हो जाए? Homomorphism आर आर ठीक है? एज ए रिंग तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या लेके चलें? एक एलिमेंट लेके चलें आर मॉडल से ए बिलोंग करवा दिया आपने आर में डिफाइन कर दिया कि ए स्टार किस तरीके से होगा? आर से आर में होगा और ये डिफाइंड कैसे रहेगा? A star X is equal to A X रहेगा। For every X is belongs to R ठीक है? अब हम क्लेम कर रहे हैं कि ये वाला जो ए स्टार है, ये आपके पास क्या बन जाए? आर होमोमोर्फिज्म हो जाए। ठीक है? ये आर होमोमोर्फिज्म हो गया तो आपके पास क्या हो जाएगा? आपको यही प्रूव करना था, ठीक है? तो आर होमोमोर्फिज्म प्रूव करने के लिए हम क्या करेंगे? ये हम आपके पास जो आर है, ये क्या कह रहा है? Homomorphism of the right R module R into R itself यानी आपके पास किससे? आर से आर में ही है, ठीक है? और आर आपके पास क्या है? राइट आर मॉडल है तो आपके पास क्या है? ये होना चाहिए। उसके बाद हम क्या कह रहे हैं? एलिमेंट ले लिया आपने X Y R belongs to I R then A star X plus Y आपको पता है होमोमोर्फिज्म के लिए आपको दो मैपिंग डिफाइन करते हो। यदि एफ़ आपके पास कोई भी मैपिंग है, आपकी मान लो यहाँ आर से आर है तो एफ़ को आपको होमोमोर्फिज्म प्रूव करना है तो एक्स प्लस में वाई आप इसको क्या करते हो? F X F A Y second आप क्या करते हो? आपके पास एफ़ ए एक्स वाई ले लेते हो F X F A Y ये प्रूव करते हो। तो वही हम यहाँ पे प्रूव कर रहे हैं। ए स्टार आपके पास यहाँ से मैपिंग लिए तो A star X plus Y तो ये आपके पास इस तरीके से डिफाइन हो जाएगी ए एक्स प्लस वाई ये ए एक्स प्लस में ए वाई हो जाएगा, ठीक है? Is equal to A X को आप कैसे लिख सकते हो? ए स्टार एक्स प्लस में ए स्टार वाई ठीक है? सिमिलरली आपने एक्स स्टार एक्स आर ठीक है? ये दो एलिमेंट ले लिए, इन एलिमेंट्स को ये आप लिख रहे हो। तो आपके पास ये क्या हो जाएगा? होमोमोर्फिज्म हो जाएगी आर से आर में, आपने डिफाइन कर दिया। सेकंड हम डिफाइन करें एक मैपिंग एफ़ है आर से होमोमोर्फिज्म ऑफ़ आर आर ठीक है, इसमें डिफाइन कर लें। तो इसमें जो भी मैपिंग है आपकी, ये क्या आर से आर मैपिंग है, वो आप ऑलरेडी ए स्टार डिफाइन कर चुके हैं। तो इसका मतलब क्या है कि जो एलिमेंट इससे आएगा एफ़ ए वो किसकी इक्वल होगा, ये वाली ए स्टार ठीक है। तो एफ़ यदि रिंग होमोमोर्फिज्म हो गई तो आपका आर इसके आइसोमॉर्फिक हो जाएगा। तो वही है ring homomorphism A B belongs to R, आपने आर से बिलोंग करवा दिया है। तो ए प्लस में बी स्टार एक्स, क्योंकि एफ़ ए प्लस में बी इनडायरेक्ट वे में आप यहाँ से करोगे इस मैपिंग को, एफ़ मैपिंग को, रिंग होमोमोर्फिज्म को करोगे तो आपके पास एफ़ ए प्लस में बी करोगे, क्योंकि आपने यही ले रखे है। ये फिर क्या है, स्टार, ठीक है, एफ़ ए प्लस बी। और यहाँ पे अब देखो इसको डिफाइन कैसे कर रखे है, F A is equal to A star, ठीक है? तो एफ़ ए प्लस बी ठीक है, ये आपके पास क्या हो जाएगी? ए प्लस बी का होल स्टार ठीक है? तो वही कर रखे है, यहाँ ने एक्स ले लिया, इसने ये एक्स ले लिया, फिर ये ए स्टार एक्स हो गई प्लस में फिर ये क्या हो गई बी स्टार एक्स हो गई। Then आपके पास पता है ए स्टार एक्स आपका क्या ए एक्स है, आपने मैपिंग डिफाइन कर रखी है, ये आपके पास क्या है बी एक्स है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगी ए प्लस में बी एक्स हो जाएगी। ठीक है सॉरी ये आपको करनी ही नहीं थी तो आपके पास ये क्या हो जाएगी F A X F A B X तो यहीं से आपको ये प्रूव करना है। ए प्लस में B X is equal to A plus B X A X B X ये आपके पास किससे इक्वल है? यहाँ से स्टार ए एक्स है तो ए स्टार एक्स प्लस में B star X A plus A star plus में बी स्टार एक्स आ गया। Then ए प्लस में बी का जैसे स्टार लगाओगे आपके किसके इक्वल है? ए स्टार प्लस में बी स्टार के। या तो आप homeomorphism जैसे हमने किए वैसे कर लो या फिर आप ये कर लो। ए बी स्टार एक्स करोगे तो वही है ए बी एक्स फिर ए को आप बाहर लिख सकते हो क्योंकि ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी लगा सकते हो ए इंटू में बी एक्स ठीक है? फिर आप यहाँ से आपने ए ले लिया बी एक्स को आप बी स्टार एक्स लिख सकते हो। उसके बाद फिर ये आपके पास एक एलिमेंट बन गया, इसको आप ए स्टार लिख सकते हो A star B star X इसको वापस reverse A star B star X लिख सकते हो तो कह रहे हैं ये इसकी इक्वल आ गया। Then आपने इसने जैसे ही मैपिंग हमने डिफाइन की थी एफ़ ए प्लस बी ठीक है? आपके पास थी ना एफ़ ए प्लस में बी एफ़ ए प्लस बी ये कह रहे हैं कि आपके पास क्या है, ये ए प्लस में बी स्टार के तो ए प्लस में बी स्टार आपके पास क्या आ गया? ए प्लस में बी के इक्वल। तो वही कह रहा है कि ये आपके पास ए प्लस में बी के इक्वल ए ये आपके पास तो ये आपका ए स्टार बी स्टार यहाँ से एफ़ ए ये हो जाएगा प्लस में ये एफ़ ए बी हो जाएगी, ठीक है। सिमिलरली एफ़ ए बी आपके पास ए बी स्टार के इक्वल है, A star B star F A F B हो जाएगी। ये रिंग homeomorphism हो गई। अब हम एफ़ को वन वन और वन टू प्रूव करते, ठीक है, तो ये आपके आइसोमॉर्फिक भी हो जाएगा। तो वन वन के लिए हम क्या किए, दो एलिमेंट लेके चले यहाँ से F A equal to F B. अब दोनों एलिमेंट को इक्वल दिखा दे तो वहाँ से आपके पास क्या हो गया, एफ़ ए किसके इक्वल है, ए स्टार से, एफ़ बी किसके इक्वल है, बी स्टार से। अब इसको आपने क्या लिख लिया, A star X equal to B star X, सभी एक्स के लिए जो आपकी रिंग में बिलोंग कर रहे हैं उनके लिए ये इक्वल है। तो ए स्टार एक्स किसके इक्वल है, ए एक्स के इक्वल है, सबसे पहले ही मैपिंग है। बी स्टार एक्स आपका बी एक्स के इक्वल होगा सभी एक्स के लिए। जब सभी के लिए है और उसने कहा था आर आपके पास क्या रिंग है विद यूनिटी, यानी उसकी यूनिटी उसके साथ रहेगी, तो x is equal to one ले लिया हमने, ठीक है। X is equal to one जैसे आपने पुट किया, ये क्या हो गया, ए is equal to be. आप लेके एफ ए एफ बी लेके चले थे, ए is equal to be हो गया, एफ वन वन हो गया, ठीक है। अब ऑन टू प्रूव करेंगे, टी बिलोंग करवा दिया आपने homeomorphism ऑफ आर आर से, तो हम ले रहे हैं लेट टी वन, ठीक है, रिंग में से वन उठाया हमने, एक्स की वैल्यू वन ली है, तो T one is equal to A, ये ऐसे पर्टिकुलर लेके चले T one is equal to A. तो अब क्लेम कर रहे हैं टी आपके किसके इक्वल आ जाए, एफ ए के इक्वल आ जाए, और एफ ए क्या आपका ए स्टार, तो यानी टी किसके इक्वल आ जाए, ए स्टार के इक्वल। ये आपको क्लेम हम प्रूव करेंगे।
ठीक है तो एक्स एलिमेंट are में बिलोंग करवा दिया। टी एक्स आपका पता है टी इंटू में वन इंटू एक्स लिख सकते हैं। फिर आपको पता है इस वन को इधर ले आए, आपने अलग ले लिया, एक्स अलग कर लिया। अब टी वन आपने क्या ले रखा है? ए तो ये क्या बन गया? ए एक्स और ए एक्स किसके इक्वल है? ए स्टार एक्स के इक्वल। तो यहाँ से टी एक्स किसके इक्वल हो गया? ए स्टार एक्स के। तो यहाँ से टी किसके इक्वल हो गया? ए स्टार के। ए स्टार के आपका एफ़ ए। तो आप जो टी एलिमेंट इसमें लेके चले थे उसके लिए आपके पास एफ़ ए मिल गया। ठीक है, अब इसकी ये आपको प्री इमेज मिल चुकी है तो आपके पास क्या हो जाएगा? एफ़ ऑन टू हो जाएगा। ऑन टू होते ही मैपिंग आपकी क्या हो गई? आइसोमॉर्फिज्म। आइसोमॉर्फिज्म होती है आर किसके आइसोमॉर्फिक हो गए? Homomorphism of R R as ring के। ठीक है, अब जो हमारे पास अपोजिट है, अपोजिट रिंग की पहले डेफिनेशन करते हैं, फिर एक थ्योरम है, थ्योरम करते हैं। कह रहा let are, ये आपके पास रिंग है, बाइनरी ऑपरेशन इसने ये लिया है, ठीक है, इन आर्स एज ए बोलो एक्स बाइनरी ऑपरेशन लगा दिया वाई, तो ये आपके पास किस तरीके से आई? वाई डॉट एक्स, ठीक है, अपोजिट आए बाद में, तो इसीलिए इसी को क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं ये जो रिंग रहेगी इसी को हम क्या कहते हैं, अपोजिट रिंग ऑफ आर कहते हैं, और इसको इस तरीके से डिनोट करते हैं, आर के ऊपर जो पावर लिखते हैं ओ पी। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारे पास थ्योरम है, let R be a ring with unity, let homomorphism of R to R denote the ring of endomorphism of R regarded as a left R modulo then R opposite, यानी अपोजिट रिंग है वो किसके आइसोमॉर्फिक हो जाए, जो होमोमॉर्फिज्म ऑफ आर आर है एज ए रिंग। जो सिमिलरली हमने इससे पहले थ्योरम किए same as it is theorem है, वो आर होमो आर आइसोमॉर्फिक है होमोमॉर्फिज्म के, ये आपके पास क्या आर अपोजिट आइसोमॉर्फिक है। ठीक है, सिमिलरली ए हमने एलिमेंट लिया आर से ए स्टार डिफाइन किया, आर से आर में star x is equal to x हो गया for every x belongs to R. अब ए स्टार को हम क्या प्रूव करना चाहते हैं, आर होमोमॉर्फिज्म, तो दोनों इसकी कंडीशन प्रूव करेंगे। तीनों एलिमेंट आपने आर से ले लिए, A star x plus y, x plus y is equal to A, क्योंकि आपने क्या लेना है अपोजिट, अपोजिट में आपका ये आ जाएगा एक्स प्लस में वाई ए, तो ये आपका ओपन करोगे एक्स ए वाई ए, जब एक्स ए आपका किसके इक्वल है, A star x, A star x plus में ए स्टार वाई। सिमिलरली इसमें अपोजिट लिखना है जो हमने पहले थ्योरम की है, A star R x is equal to R x A, ठीक है, आर आपने बाहर ले लिया, एक्स ए ले लिया, अब एक्स ए किसकी इक्वल है, ए स्टार एक्स के, तो ए स्टार आपने दोनों ही कंडीशन को फॉलो करता है, तो इसका मतलब क्या ए स्टार किसमें चला जाएगा आपका होमोमॉर्फिज्म ऑफ आर आर में। फिर एक और मैपिंग डिफाइन किया आपने आर अपोजिट से होमोमॉर्फिज्म ऑफ आर आर, अब इसको होमोमॉर्फिज्म प्रूव करेंगे, वन वन प्रूव करेंगे, ऑन टू प्रूव करेंगे, तो ये इसके आइसोमॉर्फिक हो जाएगी। एफ ए आपने डिफाइन किया ए स्टार, एफ आपके पास क्या है रिंग होमोमॉर्फिज्म। Then हमने ए बी एलिमेंट ले लिए आर अपोजिट से for any x belongs to R. अब ए प्लस में बी स्टार एक्स आपने यहाँ से लिखा है, एक्स इंटू में ए प्लस में बी, एक्स ए प्लस में एक्स बी, इस मैपिंग को खोल दिया, ये लिख दिया। अब यहाँ से आप x A A star x, x B B star x, आपने ए स्टार प्लस में बी स्टार इंटू में एक्स ये लिख दिया, तो इसका मतलब ए प्लस में बी स्टार किसके इक्वल है, ए स्टार प्लस में बी स्टार। इस तरीके से भी कर सकते हो आप, ए इंटू में बी स्टार एक्स, ठीक है, इसको आप कैसे लिखो, एक्स इंटू में ए बी, ठीक है, तो अब एक्स ए के साथ बी आपने मार रखा है, तो एक्स ए आपके किसकी एक्स ए और बी अब इसके ऊपर ऑपरेट करेंगे, यानी ये मान लो ये आपका कंप्लीट एक्स है और बी आपका ए है, ये आपका किसके इक्वल था? ए स्टार एक्स के। तो वही आपने क्या यहाँ पे क्या हो गया? बी स्टार एक्स ए फिर आपने अंदर ऑपरेट कर दिया, ये क्या हो गया? एक्स स्टार ए फिर आपने इसको वापस ओपन कर दिया, ये आ गया तो इसका मतलब ए बी स्टार किसके इक्वल है? बी स्टार ए स्टार तो एफ़ ए प्लस बी आपके किसके इक्वल आ गया? ए प्लस बी स्टार के। ठीक है, ये आपका किसके इक्वल है? ए स्टार प्लस में बी स्टार ए स्टार आपके किसके इक्वल है? एफ़ ए के और बी स्टार किसके इक्वल है? एफ़ बी के। एफ़ ए आपने ये फिर आपने होमोमोर्फिज्म लगा दिया F A A into B तो एफ़ बी ए आ गया, ठीक है, ये आपके बी ए स्टार के इक्वल होगा। जब यहाँ से आपने इसको ओपन करोगे तो ये क्या ए स्टार बी स्टार क्योंकि ये भी तो अपोजिट में है होमोमोर्फिज्म तो F A F A B अब इसको हमें one one on to put करना है तो F A equal to F B लेके चलें। तो ये ए स्टार ये बी स्टार दोनों इक्वल है। A star X B star X लिख लिया आपने, क्योंकि सभी एक्स रिंग के सभी एलिमेंट्स के लिए ये इक्वल रहेंगे, ठीक है। पर्टिकुलर केस ले लिया X is equal to one तो A star is equal to B star हो गया, ठीक है। देखो अब ए स्टार इंटू में वन है, ठीक है। तो ये जब वापस लिखोगे, क्योंकि आपको पता है ए स्टार एक्स आप क्या लिख के आए हो एक्स ए तो ए स्टार वन तो वन इंटू में ए ये वन इंटू में बी ठीक है? तो आपके वन इंटू में वन इंटू बी क्या हो गया? ए is equal to be तो एफ़ वन वन हो गया। इसी तरीके से टी को होमोमोर्फिज्म लेके जाएँगे, ले मान रहे हैं टी वन आपके किसके इक्वल है? ए के इक्वल है। तो फॉर एनी कितने भी आपके पास सभी एक्स आर के सभी एलिमेंट्स के लिए, ठीक है? तो टी एक्स लिया एक्स के साथ हमने वन की मल्टीप्लाई करवा दी। अब देखो यहाँ से, ठीक है? आपने एक्स इंटू में टी वन लिखा है, ठीक है? जब एक्स टी वन की वैल्यू क्या ए ठीक है, ये आपके पास किसके इक्वल आ गई? ए स्टार एक्स के। ठीक है, आपके पास रिवर्स किसमें हो गई है? ए स्टार एक्स में। ठीक है तो टी एक्स किसके इक्वल आ गया आपका? ए स्टार एक्स के। तो यहाँ से टी किसके इक्वल आ गया? ए स्टार के लिए क्या है? एफ़ ए तो टी आप इसमें लेके चले थे, इसकी प्री इमेज आपको मिल गई है तो एफ़ आपका क्या हो जाएगा? ऑन टू तो आपका आर जो आप अपोजिट लेके चले किसके आइसोमॉर्फिक हो गया? Homomorphism of R to R ठीक है, ये रहे।